नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का हमारा विषय है मिथुन लगन व मिथुन राशि के लिए गुरु व शनि की युति मकर राशि में क्या प्रभाव देगी। आपके समक्ष ये मिथुन लगन व मिथुन राशि की कुंडली है। अगर आपकी कुंडली में तीन नंबर की राशि में चंद्रमा भी लिखा है तो आपका मिथुन लगन व मिथुन राशि बनती है। इस समय अब हम अगर हम बात करें कि ग्रह गोचर की बात करें तो देवगुरु बृहस्पति यहाँ विद्यमान है धनु राशि में, और शनि महाराज भी उनके संग विद्यमान है और उनके संग केतु भी विद्यमान है और राहु यहाँ विराजमान है। अब ऐसी स्थिति बनने वाली है 30 मार्च से लेकर 30 जून के बीच में कि देवगुरु बृहस्पति जो है वो मकर राशि में चले जाएंगे और देवगुरु बृहस्पति जब मकर राशि में जाएंगे 30 मार्च 2020 को, तब उनकी स्थिति युति हो जाएगी शनि महाराज के साथ, क्योंकि शनि महाराज यहाँ पे 24 जनवरी 2020 से ही निकल जाएंगे। अभी आपके मिथुन लगन व मिथुन राशि के जातकों के 5 नवंबर से युति बन रही है गुरु, शनि व केतु की। तो सबसे पहले 24 जनवरी 2020 को शनि महाराज निकलेंगे यहाँ से और मकर राशि में आ जाएंगे। उसके बाद 30 मार्च 2020 को गुरु निकलेंगे और वो भी मकर राशि में आ जाएंगे और ये युति रहेगी 30 मार्च 2020 से जून 2020 तक कि गुरु व शनि जैसे दो बड़े ग्रह आपके अष्टम भाव में विचरण करेंगे। हम इस वीडियो में विचार करेंगे कि इस युति का प्रभाव मिथुन लगन व मिथुन राशि के जातकों पर क्या पड़ेगा। जैसा कि मैंने कई बार बताया कि कुंडली का ये जो भाव है छठा, आठवां और बारहवां, इसको त्रिक स्थान कहते हैं, यानी दो स्थान। यानी ये भाव ऐसे हैं कि ये तो ऋण रोग शत्रु का भाव है, ये मृत्यु का भाव है, अचानक आने वाली विपत्ति का भाव है, और ये हमारा खर्चों का और यात्राओं का भाव है। तो इन भावों में अगर कोई ग्रह गोचर में भी आ जाते हैं तो वो आपके लिए शुभ नहीं रहते। तो अब आप देखिए कि मार्च 2020 से जून 2020 तक कुंडली के दो बड़े ग्रह गुरु व शनि, और अगर हम बात करें कि मिथुन लगन व मिथुन राशि के दशमेश और भाग्येश, यानी दशमेश और भाग्येश दोनों ही आपके अष्टम भाव में आ गए। गुरु जो एक राशि में तेरह महीने रहते हैं और शनि जो एक राशि में ढाई साल रहते हैं, वो हमारे ऊपर बहुत प्रभाव डालते हैं। कभी-कभी ब्रह्मांड में ऐसी स्थिति बनती है कि ये दोनों ग्रह एक भाव में युति करते हैं। जैसे अभी ये युति कर रहे हैं गुरु व शनि धनु राशि में पाँच नवंबर से चौबीस जनवरी तक, फिर चौबीस जनवरी के बाद वो युति फिर टूटेगी, फिर दोबारा युति बनेगी गुरु शनि की मकर राशि में 30 मार्च 2020 से जून 2020 तक। मैंने अपने वीडियो में लिखा है ये युति में अगर हम बात करें तो गुरु का गोचर नेगेटिव है, क्योंकि गुरु का जो पॉजिटिव गोचर होता है वो होता है दो, पाँच, सात, नौ और ग्यारह का।
तो गुरु का गोचर नेगेटिव है, गुरु अष्टम में विद्यमान रहेंगे। और शनि के अगर हम पॉजिटिव गोचर की बात करें तो शनि का गोचर होता है पॉजिटिव तीन, छः और ग्यारह का। शनि भी अष्टम में है। इस प्रकार गुरु व शनि दोनों ही गोचर के हिसाब से नेगेटिव है। इसलिए मेरी आप सब लोगों से प्रार्थना है कि अगर आपका मिथुन लगन या मिथुन राशि है तो आप अपना रूटीन का काम करते रहें और किसी नए काम का विचार नहीं करें। इस वीडियो से घबराए नहीं, आपको प्रॉब्लम तभी आएगी जब किसी नए काम का विचार करेंगे। जैसे आप जो वर्तमान जॉब है उसको बदलने का सोचेंगे तब प्रॉब्लम आएगी, जॉब ना बदलें। अपने कार्यस्थल पर चाहे बिजनेस करते हो, व्यापार करते हो, नौकरी करते हो, कुछ भी करते हो, कंसल्टेंसी का काम हो, किसी भी लड़ाई झगड़े से बचें। बात को इतना ना बिगाड़ें, अपने गुस्से पर कंट्रोल रखें कि कोई पुलिस वगैरह का केस हो जाए और आपको कोर्ट कचहरी के चक्कर में पड़ना पड़े। साथ ही अगर आप बिजनेसमैन हैं, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर विराजमान है, आगे हो गए हैं पाँच नवंबर से मिथुन लगन और मिथुन राशि के जातकों के लिए, और बहुत लंबे समय बाद उनके लिए गोचर आया है सितंबर 2017 के बाद, तो निश्चय ही वो उत्साहित होंगे और व्यापार में कोई बड़ा निवेश करने की सोच रहे होंगे। पर उनको ध्यान रखना है कि 30 मार्च 2020 से जून 2020 तक अपने व्यापारिक सौदों को बड़ा संभाल के करें, कोई बड़ा सौदा ना करें, कोई बड़ा निवेश ना करें और किसी नए काम को करने का जोखिम भी ना लें। साथ ही दशमे, दशम भाव से और नवम भाव से अपने पिता का विचार भी करते हैं। इस प्रकार घर में जो वृद्ध माता पिता हैं, सास ससुर हैं, उन सबके हेल्थ का ध्यान रखें। सप्तम भाव का स्वामी आपके अष्टम में चला गया, दंपत्ति जीवन में सावधानी रखें, आपस में कोई लड़ाई झगड़ा ना हो, अपने जीवन साथी के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। मार्च से लेके जून तक की अवधि में अगर कोई आपसे पैसा उधार माँगता है तो ना दें, क्योंकि वो पैसा डूबने का पूरी तरह खतरा है, इसलिए सावधानी बरतें। ओवरऑल मेरा इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य है कि आपका इस समय एक अच्छा समय चल रहा है, पर उसके बीच में मार्च और जून के बीच में एक समय आएगा जब गुरु व शनि, अभी तो शनि नेगेटिव होंगे जनवरी में, उसके बाद गुरु भी नेगेटिव हो जाएँगे। तो कुंडली के जो दो बड़े ग्रह गुरु व शनि, अगर वो नेगेटिव हो जाएँगे और वो मिथुन लगन के दशमेश और भाग्येश होकर नेगेटिव होंगे, तो मिथुन लगन व मिथुन राशि के जातकों को बहुत अधिक सावधानी रखने की जरूरत है कि पता लगे अचानक ही उन्होंने पता सोचा कि ये समय अच्छा चल रहा है, हम जॉब बदल लें, क्योंकि इस अच्छे समय के बीच में ये तीन महीने का एक समय आ रहा है मार्च से लेकर जून के बीच में, जब गुरु व शनि दोनों नेगेटिव होंगे। इसलिए आपको किसी नए काम का विचार नहीं करना, आप जो जॉब कर रहे हैं उसे करते रहें, क्योंकि जून 2020 के बाद गुरु फिर जो है आपके सप्तम भाव में आ जाएँगे और फिर आपके लिए पॉजिटिव हो जाएँगे। इसलिए आपको जो भी करना है वो 30 मार्च से पहले कर लीजिए या फिर आप जून 2020 के बाद करिएगा जो भी करना है।
तब तक आप तीन महीने सावधानी रखें। अगर आप सावधानी रखेंगे तो किसी प्रकार के संकट में आप नहीं फंसेंगे। घर के परिवार के सभी लोगों की हेल्थ का ध्यान रखें और किसी प्रकार के लड़ाई झगड़े व विवाद से बचें। दर्शकों, मैंने अपनी वीडियो में बताने की कोशिश करी है कि आप घबराएं नहीं, पर अगर आप थोड़ी सी सावधानी रखेंगे तो यह नेगेटिव गोचर भी चला जाएगा। क्योंकि कई बार क्या होता है, हमें ध्यान नहीं रहता, हमें सोचते हैं कि अभी पाँच नवंबर को तो गुरु धनु राशि में आ गया, बढ़िया समय चल रहा है, बढ़िया समय चल रहा है, और अचानक ही बहुत बड़ा प्लानिंग कर ली कि भाई मार्च और जून के बीच में तो हम कोई नया इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो उस समय सावधानी रखिए, ये गोचर तीन महीने का आएगा और ये गोचर अचानक ही आपको प्रॉब्लम में डाल सकता है। इसके साथ ही दर्शकों, अपना वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी आप सबसे प्रार्थना है कि अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।